हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सभी लोग? मैं सौरभ यादव आप सभी लोगों का GyanXp में स्वागत करता हूं। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं आपके M2-R5.1 यानी कि Web Designing and Publishing के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में। देखिए ये आपके टॉप 50 MCQs की क्लास रहने वाली है। इसमें आपके M2-R5.1 के सभी, अभी तो हालांकि चैप्टर वाइज MCQs ही चल रहे हैं, आज आपका थर्ड चैप्टर के MCQs कराए जाएंगे जो कि आपका HTML है, ठीक है, जो कि आपका HTML है। तो जो बच्चे भी जुलाई 2024, जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो लोग इस क्लास को बिल्कुल भी ना छोड़े। आपके सारे क्वेश्चंस, मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस जो आपके हैं वो यहाँ PYQ से उठाए गए हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और कुछ अलग क्वेश्चंस मिला के ये आपके क्वेश्चंस बनाए गए हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा समय को व्यर्थ ना करते हुए जी। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है to make your website mobile friendly. आपकी वेबसाइट को मोबाइल फ्रेंडली मतलब कि वो आपके मोबाइल में चल जाए, उसको ऐसा बनाने के लिए you can make your website. आपको अपनी वेबसाइट कैसी बनानी पड़ेगी, आपको अपनी वेबसाइट किस तरीके की बनानी पड़ेगी, आपको अपनी वेबसाइट किस तरीके की बनानी पड़ेगी, क्या ए रिस्पॉन्सिव, बी रिएक्टिव या सी फास्ट लोडिंग या डी लाइट। तो निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक आंसर सही हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक आंसर सही हो जाएगा? इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर ए सही हो जाएगा। अब देखिए रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स क्या होती हैं। रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स वो वेबसाइट्स होती हैं, रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स वो वेबसाइट्स होती हैं जो, जो हर एक स्क्रीन के, हर एक डिवाइस की स्क्रीन के अकॉर्डिंग फिट हो जाए, ठीक है, समझे। इसका मतलब, कहने का मतलब ये है कि रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स वो वेबसाइट्स हैं जो आपकी स्क्रीन के साइज के अकॉर्डिंग, स्क्रीन के साइज के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाए, उन्हें ही हम लोग क्या बोलेंगे, उन्हें ही हम लोग रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स बोलेंगे, ठीक है। मा-, अब मान लिया आपने कोई वेबसाइट डेवलप की, वो फोन पे भी चल जाए, आपके लैपटॉप की स्क्रीन पर भी चल जाए, आपके टैबलेट की स्क्रीन पर भी चल जाए, ठीक है, और अगर आप उसे किसी बड़े मॉनिटर पर चलाना चाहें, बड़ी एलईडी पर, तो उस पर भी चल जाए। इसे ही आपका रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बोल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है what does CSS stands for. CSS का फुल फॉर्म क्या होता है? What does CSS stands for, CSS का फुल फॉर्म क्या होगा? तो क्या सीएसएस का full form A current style sheet होगा, बी करंट सीट स्टाइल होगा, सी कैस्केडिंग स्टाइल शीट होगा या डी कैस्केडिंग सीट स्टाइल होगा। सीएसएस का फुल फॉर्म क्या होगा? सीएसएस का फुल फॉर्म क्या होता है?
अब देखिए सीएसएस का फुल फॉर्म तो देख लीजिएगा, अभी बता दूँगा, बट सीएसएस क्या है? तो सीएसएस आपके एचटीएमएल का, गुड मॉर्निंग, सीएसएस जो है ये आपके एचटीएमएल का एक, आपके एचटीएमएल का क्या है, एचटीएमएल का एक फ्रेमवर्क है, आपके एचटीएमएल का फ्रेमवर्क है ये, कौन? सीएसएस। अब सीएसएस के थ्रू क्या करते हैं, सीएसएस के थ्रू आप लोग एचटीएमएल पर जो कोड्स लिखे होते हैं उनको फॉर्मेटिंग प्रोवाइड करते हैं, उनको फॉर्मेट्स, उनको फॉर्मेटिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, उनको डेकोरेटिव बनाते हैं, उनको क्या बनाते हैं, उन्हें डेकोरेटिव बनाते हैं। Good morning, good morning everyone, ठीक है। तो सीएसएस, भैया आप लोग आंसर नहीं दे रहे हैं, क्या बात, आंसर दीजिए, क्या होगा इसका आंसर? सीएसएस का फुल फॉर्म किसी को नहीं पता है क्या? सीएसएस का जो फुल फॉर्म होता है होता है cascading style sheet. Cascading style sheet आपके सीएसएस का फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। फिर कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following statement is false. तो निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट आपका जो है वो फॉल्स है? तो क्या A, you can make a website without using HTML, आप एक वेबसाइट को बिना एचटीएमएल का यूज करे बना सकते हैं, या you can make a website without using PHP, बिना पीएचपी के यूज करे बना सकते हैं। You can make a website without using CSS, CSS का यूज किए बिना बना सकते हैं। या D, you can make a website without using JavaScript, बिना जावास्क्रिप्ट के यूज करे आप एक वेबसाइट को बना सकते हैं। तो इसमें से कौन सा आपका एक आंसर सही हो जाएगा? तो देखिए जावास्क्रिप्ट तो बनानी ही पड़ेगी, लगानी ही पड़ेगी, और आपकी वेबसाइट को अट्रैक्टिव बनाना है तो सीएसएस, सीएसएस को भी लगाना जरूरी नहीं है इतना, ठीक है। ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ठीक है। बट आपका जो है कह रहा है you can make a website without using HTML, तो क्या आप एचटीएमएल का यूज कर किए बिना एक वेबसाइट बना सकते हैं? भैया नहीं बना सकते हैं, तो ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। आपका थर्ड नंबर में question number A, question number A, oh sorry option number A सही हो जाएगा, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह what is WordPress, what is WordPress, WordPress क्या है? What is WordPress, WordPress क्या है? It is a software use to press text, जो टेक्स्ट को प्रेस करने के लिए यूज करा गया एक सॉफ्टवेयर। या B, it is a, it is a text formatting software, WordPress क्या है? क्या ये एक टेक्स्ट फॉर्मेटिंग सॉफ्टवेयर है? या C, it is a CMS, या ये एक सीएमएस है। सीएमएस का मतलब होता है सिटी मॉन्टेसरी स्कूल नहीं, सीएमएस का मतलब होता है कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। या D, it's a mail service, क्या वर्डप्रेस एक मेल सर्विस है? तो इस क्वेश्चन में कौन सा आंसर सही हो जाएगा आपका?
हाँ, तो ये आपका कैसा है? ये आपका कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। वर्डप्रेस आपका कंटेंट को मैनेज करता है। आगे की तरफ बढ़ चलते हैं। SQL stands for, SQL stands for, अब देखिए अभी यहाँ पे आपके एचटीएमएल के क्वेश्चंस तो दे ही रखे हैं, बट उसमें उसके अलावा कुछ और भी क्वेश्चंस दे रखे हैं, ठीक है। ये वो उन क्वेश्चंस को मैंने रखा है जो आपके पेपर में आए हुए थे कभी, जो आपके पेपर में कभी आए हुए थे। एसक्यूएल का फुल फॉर्म क्या होगा? हाँ, तो एसक्यूएल का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है वो? स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज, स्टैटिकल या सुपीरियर या स्टैंडर्ड क्वेरी लैंग्वेज, क्या होगा? एसक्यूएल का फुल फॉर्म आपका ए हो जाएगा, structured query language, structured query language, ठीक है। ये डेटाबेस को क्रिएट करने के लिए पीएचपी के साथ में यूज करी जाती है। फिर कह रहा है which of the following is true about JavaScript. अब निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक जावास्क्रिप्ट के लिए ट्रू है? तो कौन सा हो सकता है? A, it is a server side scripting language, ये एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। B, it is a client side scripting language, या C, it is a software, या D, it is a database. तो इस क्वेश्चन में आपका क्या आंसर सही हो जाएगा? सिक्स नंबर के क्वेश्चन में आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा? सिक्स नंबर के क्वेश्चन में आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा? जावास्क्रिप्ट आपकी कैसी लैंग्वेज है? जावास्क्रिप्ट आपकी किस तरीके की लैंग्वेज है? तो जावास्क्रिप्ट आपकी कैसी लैंग्वेज है? जावास्क्रिप्ट आपकी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, मेनली क्लाइंट, क्लाइंट साइड ना। जावास्क्रिप्ट मेनली आपकी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा which of the following, which of the following is true, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक ऑप्शन ट्रू है? तो ऑप्शन पढ़िए। पहला ए ऑप्शन कह रहा है you need a server to host your website files, आपके सर्वर को एक होस्ट की जरूरत होती है जो आपकी वेबसाइट फाइल्स को, आप, आपके सर्वर को एक होस्ट की जरूरत होती है जो फाइल्स को होस्ट कर सके। अभी you don't need a server, आपको किसी भी सर्वर की जरूरत नहीं होती है आपकी वेबसाइट फाइल्स को होस्ट कराने के लिए। या सी कह रहा है you can create a website, you can create a website without using HTML, आप एक वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं बिना एचटीएमएल का प्रयोग करे। या D you can not create a website without a CMS, without a CMS. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? कौन सा आपका एक ऑप्शन सही हो जाएगा? क्या बात भैया, किसी के आंसर नहीं आ रहे हैं? कमजोर हो गई Web Designing, कमजोर है क्या कि सभी की?
क्यों किसी के आंसर नहीं आ रहे हैं, क्या बात? तो देखिए आपको एक सर्वर की जरूरत पड़ती है अपनी वेब फाइल्स को होस्ट कराने के लिए। अपनी वेब फाइल्स को होस्ट कराने के लिए आपको एक सर्वर की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए अगर आपको क्वेश्चंस नहीं समझ में आ रहे, ऐसी चीजें नहीं समझ में आ रही, तो आपको डीपली पढ़ने की आवश्यकता है। तो आपको डीपली पढ़ने की आवश्यकता है, मतलब कि हर एक टॉपिक को पढ़ने की आवश्यकता है। सर्वर क्या होता है, वेब ब्राउजर क्या है, वेबसाइट्स कैसे क्रिएट करी जाती है, इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ने की आवश्यकता है। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि अभी अगर आप लोग जैसे टेस्ट सीरीज वगैरह ज्वाइन करना चाहेंगे तो GyanXp के ऐप पर टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन हो जाएंगी। अभी क्या हुआ है कि जैसे आप नाइलेट में, जैसे आप o, O level का एग्जाम देने जाते हैं और वहाँ जैसा इंटरफेस होता है, मतलब जैसे ऑप्शंस आते हैं, क्वेश्चंस आते हैं, जैसे क्लिक पूरा इंटरफेस जैसा स्क्रीन पर दिखेगा, उसी तरीके का इंटरफेस अब आपको GyanXp app पर भी मिलेगा। मॉक टेस्ट आप वैसे ही दे पाएंगे जैसे कि आप कहाँ पे देते हैं, जैसे कि आप एग्जाम सेंटर पे देने जाते हैं एग्जाम को। अब चाहे वो O LEVEL का हो या ट्रिपल सी का हो, दोनों के मॉक टेस्ट आपको उसी इंटरफेस में दिए जाएंगे जैसे कि वहां एग्जाम में होता है, जैसे कि वहां एग्जाम में होता है, ठीक है, जैसे कि वहां आपका एग्जाम में होगा। अब जो बच्चे भी जनवरी जुलाई 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं O LEVEL के लिए, तो देखिए मैं उनको एक बार फिर से कुछ बताना चाहूँगा। देखिए जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, सबसे ज़्यादा बच्चों को दिक्कत होती है प्रैक्टिकल में, कि प्रैक्टिकल हम लोग कहाँ से करें। सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ से होती है? प्रैक्टिकल से। प्रैक्टिकल हम लोग कहाँ से करें? तो देखिए आप लोगों को मैं बता दूं कि GyanXp, GyanXp के पेड कोर्सेज में कुछ क्लासेस चल रही हैं। O LEVEL july 2024 के लिए कुछ क्लासेस चल रही हैं। जैसे कि आप लोग अभी Web Designing पढ़ रहे हैं, जैसे कि आप लोग अभी Web Designing पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए व्यू पे क्लिक कर दिया मैंने, और ये Web Designing की क्लास और ये Web Designing का कोर्स आपको मिल जाएगा थ्री नाइन नाइन रुपीज़ में, ठीक है। ये एकमात्र बुक की कीमत में मिल जाएगा। और इस कोर्स के अंदर, इस कोर्स के अंदर आपको देखिए क्या क्या मिल रहा है। इस कोर्स के अंदर आपको चैप्टर वाइज लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस जो चलती है उनकी रिकॉर्डिंग्स भी आपको मिलेगी, प्लस कंप्लीट सिलेबस, आपका सिलेबस दिया जाएगा ई बुक के माध्यम से, और आपके मॉडल पेपर्स, जैसा कि मैंने अभी बताया, आप अभी मॉडल पेपर्स को भी सॉल्व कर पाएंगे इसी एक सिर्फ और सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज के, ये three nine nine, four hundred भी नहीं, थ्री नाइन नाइन के एक कोर्स में। अब इतने में तो बुक लेने जाएंगे तो उसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी थ्योरी दे रखी होगी ना, वहां पे कोई समझाने वाला होगा। अब यहाँ थ्री नाइन नाइन में ही आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, मतलब आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे।
सिलेबस मिलेगा, प्लस मॉडल पेपर्स भी आपको मिलेंगे। मॉडल पेपर के साथ में प्रीवियस ईयर को पेपर सॉल्यूशंस, प्रीवियस ईयर जो पेपर सॉल्यूशन है वो भी मिलेगा, और आपके प्रैक्टिस सेट्स, आपके जो प्रैक्टिस सेट्स हैं वो भी दिए जाएंगे। प्लस प्रैक्टिकल लाइव क्लासेस, सबसे ज्यादा जो बच्चों को दिक्कत आती है वो आपके प्रैक्टिकल के लाइव क्लासेस में दिक्कत आती है। यहाँ हम लोग पहले चैप्टर वाइज टॉपिक्स को क्लियर कराते हैं, उसके बाद उसके एमसीक्यूज और प्रैक्टिकल को लेके चलते हैं। कई सारे बच्चे हो सकता है आज ऐसे उपस्थित हो क्लास में आपकी जो अभी पेड क्लासेस में पढ़ रहे हैं, ठीक है, उनसे पूछ सकते हैं आप लोग। कोई बच्चा है ऐसा जो पेड क्लासेस का है, अब वो लोग पढ़ रहे हैं तो उनको पता है कि भी चैप्टर वाइज लाइव क्लासेस चल रही हैं, ठीक है, और हर एक टॉपिक को डीप तरीके से समझाया जा रहा है। कहीं से भी अगर कोई क्वेश्चन पूछ लेगा या कहीं से भी प्रैक्टिकल आपका आ जाएगा तो आप इजीली उसको कर पाएंगे, आप इजीली उसको कर पाएंगे, ठीक है। और प्लस जिन बच्चों ने अभी GyanXp के ऐप को नहीं डाउनलोड किया है उनके लिए एक और चीज, उनके लिए एक और चीज, उनके लिए एक और चीज क्या कि आप यहाँ पे कोड लैब, आप फोन में अपने GyanXp के ऐप को इंस्टॉल करिए और GyanXp के ऐप को इंस्टॉल करने के बाद में फोन से ही आप अपने कोडिंग कर सकते हैं। आप वेब डिजाइनिंग की हो या पाइथन की हो, आप अपने फोन से ही उसकी कोडिंग कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ कोड हेल्प, कोड हेल्प में आएंगे आप लोग, तो कोड हेल्प में आने के बाद में जैसे ही यहाँ जावा स्क्रिप्ट पर क्लिक करेंगे, देखिए कई सारी लैंग्वेजेस आ गई, ठीक है। जो लैंग्वेज आप सिलेक्ट करेंगे उसका कोड यहाँ पे लिखिए। अगर कोड गलत हो जाता है तो फिक्स माई कोड करिए और करेक्ट कोड अपने आप यहाँ पे लिख के आ जाएगा। इतनी सारी सुविधाएं आपको मिल रही हैं GyanXp के ऐप से, और ये सुविधाएं निःशुल्क हैं। जो कोड लैब वगैरह है ये एकदम निःशुल्क है। इसे इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आ जाते हैं अपने टॉपिक पे। तो जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए पढ़ रहे हैं भैया वो सीरियस हो जाएं, क्योंकि आपका जुलाई में एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। और जिन बच्चों ने अभी तक कोर्स परचेज नहीं किया है वो लोग फिर से कर लें, मतलब कोर्स परचेज कर लें, और जिन्होंने कर लिया है वो अपनी पढ़ाई को जारी रखें। काफ़ी सारा सहूलियत मिलती है इतने में तो सिर्फ भैया बुक, अगर बाहर कहीं पढ़ने, ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में कहीं पढ़ने जाओगे ना, ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाओगे ना, तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये चार्ज करते हैं O LEVEL का पूरे, और एक साथ में जमा कराएंगे। यहाँ पे तो सिर्फ एक थ्री नाइन नाइन में ही आपको कोर्स खरीदने में समस्या हो जाएगी। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अगर which of the following software could be used to build a website. तो निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक सॉफ्टवेयर है जो वेबसाइट को बनाने के लिए यूज करा जाएगा। तो क्या ए वो पावर पॉइंट होगा, बी एक्सेल होगा, सी ड्रीम वीवर होगा, या डी ई आर पी होगा। कह रहा है कि वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए, मतलब कि जब आप कोड्स लिखते हैं तो उन कोड्स को लिखने के लिए आपको किस एक एडिटर की जरूरत पड़ेगी, किस एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी। तो उन सॉफ्टवेयर में से कौन सा एक सॉफ्टवेयर हो जाएगा, क्या ए वो पावर पॉइंट हो जाएगा, B Excel, C Dreamweaver या फिर डी ई आर पी हो जाएगा। तो इस देखिए नो ड्रीम वीवर आपका एक टेक्स्ट, ये आपका एक क्या है, एडिटर है, ठीक है, ये आपका एक एडिटर है। अब इस पर ही हम लोग क्या करते हैं, सही से लिख देते हैं, ये आपका एक क्या है, एडिटर है। एडिटर क्या होते हैं जिनको नहीं पता है वो लोग क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, हर एक चीज के बारे में हर डिटेल से बताया जा रहा है। अब एडिटर देखिए, ठीक है, ड्रीम वीवर आपका एडिटर है, जैसे नोटपैड प्लस प्लस वैसे ही आपका ड्रीम वीवर। मिसप्रिंट कह रहा है which of the following is not a CMS. CMS का मतलब क्या था, सीएमएस का मतलब क्या था अभी बताया था ऊपर। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा आपका कन, ठीक है, एट का सी, अच्छा कह रहा which of the following is not a CMS, निम्नलिखित में से कौन आपका एक सीएमएस नहीं है। A WordPress, B Drupal, C Magento या डी एस ए पी। निम्नलिखित में से कौन सा आपका वर्ड एक, एक सीएमएस नहीं है। सीएमएस क्या था, containment management system, content management system, कुछ ऐसा ही था ना। सीएमएस का फुल फॉर्म भैया लिख लीजिएगा। कौन सा आपका एक सीएमएस नहीं है, तो निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक सीएमएस नहीं है, एस ए पी सैप नहीं है। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है which of the following, which of the following statement is false about hosting. Hosting के बारे में कौन सा आपका एक, होस्टिंग के बारे में कौन सा आपका एक स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है। आप स्टेटमेंट देख लेते हैं पहले। स्टेटमेंट क्या है, स्टेटमेंट कह रहा है a shared hosting is cheaper than dedicated hosting. एक जो शेयर्ड होस्टिंग होती है वो सस्ती होती है किसके कंपैरिजन में, डेडिकेटेड होस्टिंग के कंपैरिजन में। ठीक है, फिर बी कह रहा है shared hosting, shared hosting is safer, shared hosting is safer than dedicated hosting. जो आपकी ये शेयर होस्टिंग है ये सेफ होती है किससे, डेडिकेटेड होस्टिंग से। या सी कह रहा है dedicated hosting is safer, dedicated hosting जो है वो सेफ होती है किससे, शेयर्ड होस्टिंग से। या कह रहा है दो डी दो more expensive than shared hosting. अब जो, जो ये है शेयर्ड, ये शेयर्ड होस्टिंग ये एक्सपेंसिव है, dedicated hosting is more secure. अब देखिए क्या है कि जो शेयर्ड होस्टिंग है वो महँगी भी है, किससे, इतनी तो महंगी नहीं है, बट जो आपकी डेडिकेटेड होस्टिंग है वो आपकी सिक्योर भी है। वो आपकी कैसी है? वो आपकी सिक्योर भी है, ठीक है। अब देखिए काफ़ी सारे बच्चों को समझ में नहीं आ रहा कि होस्टिंग क्या होती है, ठीक है। अब ये सर्वर क्या होते हैं, शेयर्ड होस्टिंग क्या होती है, डेडिकेटेड होस्टिंग क्या होती है। अब शेयर होस्टिंग में क्या करते हैं, चलिए मैं बता देता हूँ। अब इन सारी चीज़ों को आपके जो पेड कोर्सेज हैं उसमें काफ़ी अच्छे से डिटेल में समझाया गया है। यहाँ पे मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। शेयर्ड होस्टिंग होती है जैसे कि आपने किसी कंपनी के पास अपना एडवर्टाइजमेंट चलाया, एडवर्टाइजमेंट चलाया, ठीक है। अब उस कंपनी ने क्या किया कि पहले से कोई प्रोडक्ट चल रहा था उसी के साथ में आपका पैचअप कर दिया और उसके साथ में भी आपका एक ये शेयर एडवर्टाइज चलने लगा, शेयर एडवर्टाइजमेंट चलने लगा। मतलब एक ही कंपनी दो का करने लगी, एक ही कंपनी या एक ही होस्ट आपको दो तरीके, दो तरीकों से रिप्रेजेंट कराने, दो लोगों के साथ में रिप्रेजेंट कराने लगा, किसी और के साथ में रिप्रेजेंट कराने लगा। वही जो डेडिकेटेड होस्टिंग होती है, होस्टिंग का मतलब होता है अपने आप को रिप्रेजेंट कराना, ठीक है, रिप्रेजेंट कराना, ठीक है। तो आपकी जो वेबसाइट है वो कैसे रिप्रेजेंट कराएगी। अब डेडिकेटेड होस्टिंग में क्या होता है, डेडिकेटेड होस्टिंग में क्या होगा कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक आपकी ही वेबसाइट पर फोकस करा जाएगा और सिर्फ आपकी ही वेबसाइट को, आपकी ही वेबसाइट को एडवर्टाइज या रिप्रेजेंट कराया जाएगा, जहां कहीं पर भी उसको एडवर्टाइज करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा which of the following statement is true, निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक स्टेटमेंट जो है वो ट्रू होगा। तो कह रहा है the web designer should not just be concerned about the looks but also about an interface. या बी कह रहा है usability is very important in web design, web design में यूजेबिलिटी जो आपकी है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। या सी कह रहा है ए एंड बी, मतलब ए और बी दोनों, या D none of the above, या D none of the above. तो इस ट्वेल्व नंबर के क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा, आपका आंसर नंबर सी सही हो जाएगा। आगे की तरफ बढ़ते हैं, कह रहा है which of the following is true, which of the following is true. तो क्या कह रहा है, A extensive use of flash, extensive use of flash is bad from usability point of view. या बी कह रहा है design should be free from clutter, या सी कह रहा है looks are more important than usability, मतलब कि जो लुक्स होते हैं उसके वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं उसके यूजिबिलिटी से कंपैरिजन में। या डी ए और डी दोनों, ए और डी दोनों, ए और डी नहीं होगा यहाँ पे, ए और बी होगा, ठीक है, ए और बी होगा यहाँ पे।
डी आपका आंसर सही हो जाएगा। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है markup tags tells the web browser, जो आपके मार्कअप टैग हैं वो ब्राउजर को क्या बताते हैं? जो आपके मार्कअप टैग हैं ये ब्राउजर को क्या बताएँगे? तो ये बताएँगे, ए क्या बताएँगे, how to organise the page. Web browser क्या बताएँगे, क्या पेज को ऑर्गेनाइज करना बताएँगे, या बी पेज कैसा डिस्प्ले अगर हो ये बताएँगे, या सी कह रहा है कि मैसेज बॉक्स पेज में कैसे डिस्प्ले हो ये बताएँगे, या इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। मार्कअप टैग्स जो हैं आपके एचटीएमएल में मार्कअप टैग यूज कर जाते हैं, वो किस चीज को बताते हैं? तो वो ये बताते हैं कि आपका पेज किस तरीके से आपके ब्राउजर पर डिस्प्ले हो। 15 क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है attribute of text box, text box का attribute control allow, control allow to limit the maximum character. ये क्या करता है, मैक्सिमम कैरेक्टर्स को, मैक्सिमम कैरेक्टर के लिमिट को कंट्रोल करने के अलाउ के लिए अलाउ करता है। ठीक है, तो, तो क्या हो जाएगा, maximum character, the limit of maximum character कितनी हो जाएगी, क्या साइज हो जाएगा, लेंथ हो जाएगा, मैक्स लेंथ हो जाएगा, या ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा, या ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। <coughs> तो देखिए मैक्सिमम कैरेक्टर जब आपको अलाउ करने होंगे, मैक्सिमम कैरेक्टर अलाउ करने होंगे किसमें, टेक्स्ट बॉक्स में, टेक्स्ट बॉक्स में कुछ मैक्सिमम बहुत ही ज्यादा, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे एक आपको मैक्स लेंथ मतलब कि कैरेक्टर के लिखने की लेंथ को बढ़ाना पड़ेगा, उसके लिए आपको मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट की आवश्यकता पड़ेगी। उसके लिए आपको किसकी आवश्यकता पड़ेगी, मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट की आवश्यकता पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन करा, web pages start, web pages start with tag. Web pages आपके किस टैग के साथ में स्टार्ट होते हैं, तो वेब पेजेस आपके एचटीएमएल टैग के साथ में स्टार्ट होते हैं। कह रहा है the attribute which define the relationship between current document and href URL. अब एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो एक आपके करंट डॉक्यूमेंट और एचआरईएफ यूआरएल के बीच में रिलेशन बताएगा, वो कौन सा हो जाएगा। तो वो आपको रिलेशन बताने के लिए, जब भी रिलेशन की बात आ जाए, कहाँ गया, जब भी रिलेशन की बात आ जाए तो R E L, R E L attribute का प्रयोग करते हैं। किसका, आर ई एल एट्रीब्यूट का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है correct H T M L, correct H T M L to left align the content inside the table cell is. किसी भी टेबल के अंदर कंटेंट को लेफ्ट साइड में अलाइन करने के लिए क्या यूज करेंगे, फिर से सुनिए, कह रहा है correct H T M L to left align, left side कैसे होती है वो, लेफ्ट साइड उस साइड में होती है ना, इधर की तरफ, लेफ्ट साइड की तरफ आपके कंटेंट को inside a table cell, table cell के अंदर, तो कुछ इस तरीके से टेबल बनेगी।
ये टेबल सेल हो गई। <coughs> अब इसके अंदर जो कंटेंट लिखा हुआ है उसको इधर की तरफ लेफ्ट की तरफ अलाइन करने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? तो भैया उसके लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? क्या हुआ आपको? उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं टीडी अलाइन लेफ्ट। जब सेल की बात कर दी गई, जब सेल की बात कर दी गई तो यहाँ पे कौन सा टैग लगेगा? टीडी तो टैग लगेगा। और अलाइन करने के लिए आपका अलाइन लगता है, अलाइन करने के लिए आपका अलाइन एट्रीब्यूट लगता है। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है meta tag appear in, meta tag जो आपका है ये दिखाई देता है किसमें? हेड टैग में, टाइटल में, बॉडी में या फॉर्म में। मेटा टैग आपका कहाँ पे दिखाई देगा? मेटा टैग आपका कहाँ पे दिखाई देता है? तो मेटा टैग आपका जो है ये आपका किसमें? हेड टैग में। हेड टैग के अंदर ही तो हम लोग टाइटल टैग और बॉडी टैग वो मेटा टैग देते हैं। ठीक है, फिर क्या what is the full form of HTML? HTML का फुल फॉर्म क्या होता है? आपके एचटीएमएल का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट और आपकी ये कैसी लैंग्वेज है? मार्कअप लैंग्वेज। इस चीज को ध्यान रखिएगा सभी लोग, कई बार पूछ लेता है कि एचटीएमएल कैसी लैंग्वेज है, तो मार्कअप लैंग्वेज। इनपुट क्या है? इनपुट इज, इनपुट क्या है? इनपुट क्या है? एक इनपुट क्या है? एक फॉर्मेट टैग है, एम्प्टी टैग है, या फिर बोथ ए एंड बी, या C none of the above, या C none of the above. तो भैया इनपुट टैग जो आपका है ये एक कैसा टैग है? एम्प्टी टैग है। कैसा टैग है? एम्प्टी टैग है। ठीक है, क्यों एम्प्टी है? क्योंकि ये ओप-, आपका ओपन तो होता है बट क्लोज नहीं होता है। ठीक है, फिर कह रहा है the map definition file in generally stored in, जो आपके मैप की डेफिनेशन वो, वो जो आपका मैप है वो जनरली कहाँ पे स्टोर करा जाता है? सीजीआई बिन में, रिसाइकल बिन में, बिन में या ऑल ऑफ द अबव। हाँ तो भैया जो मैप होता है वो आपका कहाँ स्टोर होता है? सीजीआई बिन। सीजीआई बिन होता है आपका वो। सीजीआई मतलब करेक्टर ग्राफिक यूजर, हाँ सीजीआई यही कैरेक्टर ग्राफिक इंटरफेस। करा the text inside the text area, text area के अंदर जो टेक्स्ट होता है वो, वो कैसा दिखेगा? जो आपका टेक्स्ट एरिया है टैग, ये किस तरीके से वर्क करेगा? आपका जो टेक्स्ट एरिया टैग है किस तरीके से वर्क करेगा? तो क्या ये पी फॉर्मेटेड टेक्स्ट मतलब पैराग्राफ के फॉर्मेटेड टेक्स्ट की तरह, या बी टी फॉर्मेटेड टेक्स्ट, या सी प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट, या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका टेक्स्ट एरिया है ये प्री फॉर्मेटेड, प्री फॉर्मेटेड टैग की तरह, प्री फॉर्मेटेड टैग की तरह बिहेव करेगा, प्री फॉर्मेटेड टैग की तरह। ठीक है, अब प्री फॉर्मेटेड जिनको नहीं पता है तो उनके लिए मैं फिर से एक बार बता देता हूँ। देखिए उनको मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, जो बच्चे भी अभी जुलाई 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए GyanXp पर क्लासेस चल गए, GyanXp App पर क्लासेस चल गई हैं। आप सभी लोग GyanXp App को डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए आपके M2 की क्लास, ये आपके Web Designing and publishing की क्लास है जो कि आपकी अभी करंट टाइम में चल रही है। इस कोर्स को काफ़ी बच्चे अभी तक परचेज कर चुके हैं और मैं चाह रहा हूं कि आप लोग भी सिर्फ इस कीमत में कोर्स को परचेज कर लीजिए। 100% आपका O LEVEL का एग्जाम निकल जाएगा, जो, जो भी सब्जेक्ट, जो भी मॉड्यूल आप यहाँ से पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें आपको कई सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर आप कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको नंबर दिख जाएगा, या आपके इस साइड में या इस साइड में नंबर आपको, इस कॉर्नर पे नंबर आपको दिख जाएगा। उस नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, आपको कोर्स की डिटेल्स दे दी जाएंगी और कोर्स आप परचेज कर सकते हैं वहाँ पे बातचीत करके, ठीक है। अब इसमें प्रैक्टिकल भी होगा, आपके MCQs भी कराए जाएंगे, मॉडल पेपर्स आपको कराए जाएंगे, प्रीवियस ईयर सॉल्यूशंस आपको दिए जाएंगे, प्रैक्टिस सेट्स दिए जाएंगे और प्लस आपको नोट्स तो प्रोवाइड ही प्रोवाइड करे जाएंगे, नोट्स तो आपको प्रोवाइड ही प्रोवाइड करे जाएंगे, ठीक है। नोट्स तो आपको प्रोवाइड ही करे जाएंगे, हर हाल में प्रोवाइड करे जाएंगे। अब जो बच्चे भी प्रिपेयर करना चाहते हैं वो GyanXp के ऐप से जुड़े। चलिए ठीक है, आपके O LEVEL के सभी मॉड्यूल्स को यहाँ पे बैच लॉन्च करे जा चुके हैं और जो भी लोग चाहें वो इसको परचेज कर सकते हैं। अपने टॉपिक पे जाते हैं। कह रहा है the external style sheet, the external style sheet may be written in any text editor must but must be save with a dot CSS extension. तो क्या इसमें सही हो जाएगा या ट्रू हो जाएगा या फिर फॉल्स हो जाएगा, इसको पढ़िए बताइए। तो हाँ भैया, इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर ए ट्रू हो जाएगा। जो भी आपकी एक्सटर्नल स्टाइल शीट की फाइल है, जब भी आप CSS को लगाएंगे और उसकी एक एक्सटर्नल स्टाइल शीट को बनाएंगे, तब आप किसके साथ में डॉट CSS extension के साथ में उस फाइल को सेव कराएंगे। कह रहा है CSS background property is used to define the background effect on an element. कि CSS जो बैकग्राउंड प्रॉपर्टी है किसी भी एलिमेंट के, किसी भी एलिमेंट के बैकग्राउंड को शो कराने के लिए यूज करी जाती है। तो हाँ भैया, ये बैकग्राउंड के, अ, को ही शो कराएगी, बैकग्राउंड के कलर को ही। कह रहा है द बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी, जो आपका बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी है is used to specify the entire colour, entire colour of the element. जो बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी है ये स्पेसिफाई करती है आपके एलिमेंट के पूरे बॉर्डर को, बैकग्राउंड को कलर करने के लिए। क्या ये बात सही है या फिर गलत है?
अब देखिए ये जितने भी बैकग्राउंड वाले क्वेश्चन आ रहे हैं ये आपके 2021 और 2022, 2022 के पेपर में, 2022 के पेपर में ये क्वेश्चंस आ चुके हैं, ये उन्हीं क्वेश्चंस को करा रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर बी गलत हो जाएगा, ठीक है। एलिमेंट पे नहीं, वो पूरे बैकग्राउंड पे ले लेगी। फिर कह रहा है द बैकग्राउंड पोजीशन प्रॉपर्टी, जो बैकग्राउंड की पोजीशन प्रॉपर्टी है defines the last position of the background image. ये बैकग्राउंड इमेज की लास्ट पोजीशन को ही डिफाइन करती है क्या? तो भैया नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ लास्ट पोजीशन को डिफाइन नहीं करती है। फिर कह रहा है the CSS border properties do not include border styles. जो सीएसएस की बॉर्डर प्रॉपर्टीज हैं ये बॉर्डर स्टाइल को इंक्लूड नहीं करती हैं, करती हैं नहीं करती हैं? हाँ तो ये नहीं करती, ये करती हैं। जो आपकी ये बॉर्डर प्रॉपर्टीज हैं ये इंक्लूड करेंगी बॉर्डर स्टाइल्स को, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है the border style property is use to, जो बॉर्डर आपकी border property, border style property है ये यूज करी जाती है specify the border type, border के टाइप को which you want to display on the web page, जो आप अपने वेब पेज पर जिस टाइप के बॉर्डर को शो करा चाहते हैं, बॉर्डर स्टाइल प्रॉपर्टी ये शो कराती है। क्या ये बात सही है? तो हाँ भैया ये बात भी आपकी सही है। आगे की तरफ बढ़ चलते हैं। कह रहा है द नन, नन वैल्यू, जो ये आपकी नन वैल्यू है, the none value totally removes the element from the page, कि जो आपकी नन वैल्यू है ये आपके पेज से एलिमेंट्स को क्या कर देती है, रिमूव कर देती है। क्या ये बात सही है या गलत है? ये बात सही है या गलत है? तो भैया ये गलत बात है, ये गलत बोल रहा है। कह रहा है list items make the element behave like a L I element, जो आपके लिस्ट आइटम है वो बिहेव करते हैं कैसे, एल आई एलिमेंट के अंदर। हाँ तो ये बात तो सही है, जो आपके लिस्ट के आइटम है वो किसके साथ में काम करते हैं, एल आई जब आप देंगे तभी तो काम करेंगे आगे। फिर कह रहा है द सीएसएस, क्या बात भैया किसी के आंसर नहीं आ रहे हैं, आंसर नहीं आ रहे हैं, क्या बात किसी को आता नहीं है क्या? कह रहा है the CSS float property, the CSS float property is not a positioning property. जो सीएसएस की फ्लोट प्रॉपर्टी है क्या ये पोजीशन देने के लिए यूज नहीं करी जाती है? क्या ये पोजीशन देने के लिए यूज नहीं करी जाती है? हाँ भैया तो ये पोजीशन देने के लिए यूज करी जाती है। ये पोजीशन सीएसएस फ्लोट प्रॉपर्टी आपकी पोजीशन प्रॉपर्टी ही, पोजीशनिंग प्रॉपर्टी ही है, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है tag is use to mark a beginning of paragraph. Paragraph के बिगिनिंग को मार्क करने के लिए इस टैग का प्रयोग करते हैं। तो पैराग्राफ का कह रहा है कि पैराग्राफ जब लिखना होता है तो सबसे पहले किस टैग का, पैराग्राफ जब आपको देना होता है तो आप सबसे पहले किस टैग का इस्तेमाल करते हैं? तो सबसे पहले भैया आप पी टैग को ही तो ओपन करते हैं। सबसे पहले किस टैग को ओपन करेंगे? सबसे पहले पी टैग को ही ओपन करेंगे। कह रहा है correct HTML tag for the largest heading is. सबसे बड़ी हेडिंग के लिए सबसे करेक्ट एचटीएमएल टैग कौन सा है आपका? करेक्ट हेडिंग के लिए, लार्जेस्ट हेडिंग के लिए सबसे बड़ा आपका टैग कौन सा है? तो भैया एच वन होता है। एच सिक्स सबसे छोटा है, एच सिक्स आपका सबसे क्या है? सबसे छोटा है। ठीक है, कह रहा है what is used of H R tag in H T M L. H R tag का इस्तेमाल एच टी एम एल में क्यों करा जाता है? फॉर, तो ए ऑप्शन कह रहा है कि एक for making content appearance italic, आपके कंटेंट को इटैलिक करने के लिए, या बी कि आपके सेक्शन क्रिएट करने के लिए, ठीक है, सेक्शन क्रिएट करने के लिए कह रहा है to create a line break, एक लाइन को ब्रेक करने के लिए, या डी कह रहा है to create horizontal rule between sections, एक हॉरिजॉन्टल रूल को दो सेक्शंस के बीच में क्रिएट करने के लिए। तो भैया एच आर आपका दो सेक्शन के बीच में हॉरिजॉन्टल लाइन या हॉरिजॉन्टल रूल खींचने के लिए यूज करा जाता है। फिर कह रहा है which attribute is not essential under I frame. I frame के अंदर निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक आई फ्रेम के अंदर निम्नलिखित में से कौन सा आपका एक एसेंशियल एट्रीब्यूट नहीं है? तो आई फ्रेम के अंदर कौन सा आपका एक एसेंशियल एट्रीब्यूट नहीं है? तो आपका जो है ये फ्रेम बॉर्डर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फ्रेम बॉर्डर। ये आपका एसेंशियल एट्रीब्यूट नहीं है। कह रहा which work similar to B element. B element, B क्या करेगा? बी बोल्ड करता है ना, बी बोल्ड करता है ना, ये ये टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए यूज करा जाएगा। तो कह रहा है बी एलिमेंट की तरह कौन और वर्क करेगा? तो भैया आपका जो बी एलिमेंट की तरह है ये स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग आपका स्ट्रॉन्ग टैग जो आपका है ये बी एलिमेंट की तरह, किसकी तरह? बी एलिमेंट की तरह ही वर्क करता है। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। कह रहा है which tag is use to underline the text in HTML. HTML में टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए कौन सा टैग आपका इस्तेमाल करा जाएगा? कौन सा टैग आपका इस्तेमाल करा जाएगा? तो वो आपका यू टैग इस्तेमाल करा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है which attribute specifies a unique alpha numeric identifier to associated with an element. Alpha numeric identifier को एसोसिएट करने के लिए कौन सा एलिमेंट यूज करा जाएगा? आप बताइए भैया कौन सा टाइप, आर्टिकल, आईडी या फिर क्लास।
अब ये आपका होमवर्क है, इसको होमवर्क समझ लीजिए, इस क्वेश्चन को आप होमवर्क के तौर पे करके लाएँगे, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कह रहा है which of the following is an HTML specification used to add more information to HTML tag. HTML tag के अंदर और ज़्यादा इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए आपको किस HTML tag की आवश्यकता पड़ती है? तो क्या ए मॉडिफाइड मॉडिफाइड डाटा या मिनी डेटा या माइक्रो डेटा या माइक्रो डेटा। मैक्रो और ये माइक्रो, ये दोनों अलग अलग हैं, ये मैक्रो है या ये माइक्रो है, तो इसमें मॉडिफाइड डेटा की आवश्यकता पड़ती है। कह रहा है which HTML element is used for YouTube videos. YouTube videos के लिए कौन सा आपका एक एलिमेंट यूज करा जाएगा? यूट्यूब एलिमेंट के लिए कौन सा आपका एक वीडियो एलिमेंट जो है वो यूज करा जाएगा? हाँ, तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर नंबर आई फ्रेम सही हो जाएगा। आई फ्रेम आपका आंसर एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। और आज का आपका लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लास्ट नहीं हो सकता, अभी आगे और हो। Which of the following HTML element is used for canvas graphics? Canvas graphics के लिए आपका कौन सा एलिमेंट यूज करा जाएगा? कैनवास ग्राफिक के लिए आपका कौन सा एलिमेंट यूज करा जाएगा? तो इसमें तो नाम से ही पता चल रहा होगा, कैनवास, ठीक है, कैनवास। चलिए अब आप लोगों को मैं फिर से बता दूँ, जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जो बच्चे भी जुलाई 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, वो लोग GyanXp से जुड़कर GyanXp के क्लासेस को परचेज कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को इजीली कर सकते हैं। आप वहां पे हर एक तरीके के डाउट्स को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। आपकी लाइव क्लासेस रहती हैं, आपके जो भी डाउट्स रहते हैं, जैसे यहाँ पे कई सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने देखे होंगे, आपसे सॉल्व नहीं हो रहे होंगे, आपको पता ही नहीं होगा कि इसमें क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है। तो उन सभी चीज़ों की जानकारी आप यहाँ से ले सकते हैं। आपको कई सारी सुविधाएं दी जाएंगी, जैसे कि आप जब भी मॉक टेस्ट देंगे या किसी भी टाइप का टेस्ट देंगे तो ये बिल्कुल हूबहू वैसे ही होगा जैसे आप एग्जाम में देने जाते हैं। जैसे एग्जाम में देने जाते हैं, आपको स्क्रीन पे जैसे एक क्वेश्चन आता है, फिर उसके ऑप्शन आते हैं, उस पर क्लिक करना होता है, बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। आ, सिर्फ और सिर्फ थ्री नाइन नाइन रुपीज़ का आपको ये कोर्स पड़ने वाला है। अब इतनी कम कीमत में तो आपको कोर्स कहीं और साथ ना मिले और इतना सारा डेटा ना मिले, प्लस GyanXp के ऐप को डाउनलोड कर लिया, आप अपने फ़ोन से ही अपनी प्रोग्रामिंग का फीचर <clears throat> प्रोग्रामिंग के फीचर की सुविधा उठा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। मैं कल मिलूंगा आपसे फिर से नए क्वेश्चंस के साथ में।